हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे सोशियोलॉजी के इस चैनल पे। तो आज हम देखने वाले हैं विवेचनात्मक सिद्धांतकार हरबर्ट मार्क्यूस के बारे में। तो मुख्यतः हरबर्ट मार्क्यूस फ्रैंकफर्ट संप्रदाय से जुड़े एक जर्मन समाजशास्त्री थे और इनकी प्रमुख कृतियाँ निम्नवत हैं। रीजन एंड रिवॉल्यूशन 1941, एरॉस एंड सिविलाइजेशन 1955 और one dimensional dimensional man one dimensional man प्रमुख इंपॉर्टेंट बुक है जो कि अधिकतर एग्जाम में पूछी जाती है। यह उन्नीस में है। आगे हर्बर्ट मार्क्यूस फ्रैंकफर्ट संप्रदाय से जुड़े अन्य विचारकों की तरह सामाजिक व्यवस्था पर आधुनिकता के कतिपय प्रभावों की आलोचना की है। वैसे फ्रैंकफर्ट संप्रदाय को आलोचनात्मक संप्रदाय के रूप में भी जाना जाता है, कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो यह आप ध्यान रखिएगा। परंतु व्यवस्था में पूंजीवाद की गति का एवं इसकी व्यापकता को सामाजिक व्यवस्था के संदर्भ में नकारात्मक मानते हुए भी इसका अपरिहार्यता को स्वीकार करते हैं। तो मार्क्यूस कहते हैं कि पूंजीवादी व्यवस्था भले से ही नकारात्मक है, लेकिन समाज के विकास के लिए भी यह जरूरी है। समाज में इसकी सकारात्मक, कुछ हद तक सकारात्मक पक्ष भी होते हैं, ऐसा हर्बर्ट मार्क्यूस का मानना था, उन्होंने स्वीकार किया है। उन्नीस सौ चौंसठ में प्रकाशित हुई अपनी पुस्तक वन डायमेंशनल मैन में हर्बर्ट मार्क्यूस ने औद्योगिक समाज एवं पूंजीवादी व्यवस्था की आलोचना के साथ साथ साम्यवादी क्रांति के मार्क्सवादी सिद्धांत की भी आलोचना की है। उन्होंने पूंजीवादी व्यवस्था में हुए छुपे हुए पक्षों पर प्रकाश डाला है और कहा, यह स्पष्ट किया है कि पूंजीवादी व्यवस्था के ये पक्ष विरोध की प्रत्येक संभावना को एन केन प्रकारेण सीमित करने का यथासंभव प्रयास करते हैं। तो उन्होंने पूंजीवाद के छुपे हुए पक्षों पर प्रकाश डाला है और कहा कि इनके कुछ विरोधी पक्ष होते हैं जो किसी भी प्रकार से उन्हें सीमित करने की प्रयास करते रहते हैं। इनके अनुसार आधुनिक औद्योगिक पूंजीवादी व्यवस्था में अपनी विभिन्न प्रक्रियाओं एवं तत्वों के प्रभाव में समाज में छद्म चेतना, फॉल्स कॉन्शियसनेस, छद्म चेतना, यह इंपॉर्टेंट की पॉइंट है, छद्म चेतना, फॉल्स कॉन्शियसनेस का सृजन कर उसे बढ़ावा देकर मानवता को मार्ग से भटका दिया है। मार्क्यूस कहते हैं समाज में ऐसी चेतना का विकास कर दिए हैं जिसका कोई यथार्थवादी अस्तित्व नहीं है और जो मानवता के मार्ग से भटका देता है मनुष्य को, अर्थात अपने व्यक्तिगत लाभ हितों के बारे में व्यक्ति सोचता है। ऐसी आधुनिक औद्योगिक पूंजीवादी व्यवस्था द्वारा निर्मित छद्म चेतना वस्तुतः अनिश्चित, असुरक्षा एवं भय के भाव, बाजार अर्थव्यवस्था, उपभोक्तावाद पर आधारित होता है और इस छद्म चेतना ने व्यक्ति में अलगाव एवं अमानवीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ की है। तो मार्क्यूस कहते हैं छद्म चेतना वस्तुतः अनिश्चित असुरक्षात्मक भय की स्थिति होती है जो बाजार एवं व्यवस्था या उपभोगवाद पर संबंधित रहती है और छद्म चेतना से में व्यक्ति बिलगित महसूस करता है। अर्थात छद्म चेतना जो भी भौतिक वस्तुओं का उपभोग के लिए वो फैलाया गया है, उस कारण से अगर व्यक्ति उन सुखों को प्राप्त नहीं करता है तो वह अलगाव की स्थिति को या बिलगित महसूस करने लगता है। मार्क्यूज हर हुसर्ल और हाइडेगर के अस्तित्ववाद की अवधारणा में से भी प्रभावित थे तथा अन्य विवेचनात्मक सिद्धांतकारों की तरह वो पूंजीवाद के विरोधी थे और सामाजिक व्यवस्थाओं में आमूल चूल बदलाव की इच्छा रखते थे। उन्होंने कहा सामाजिक व्यवस्था में परिवर्तन जरूरी है और वह पूंजीवादी व्यवस्था के घोर विरोधी के रूप में भी जाने जाते हैं, परंतु उन्होंने पूंजीवादी को पूर्णतः व्यवस्था को नकारात्मक भाव से न देखकर उसके कुछ सकारात्मक पक्षों की बात भी कही है, अर्थात स्वीकार करते हैं। मार्क्यूज लिखते हैं कि औद्योगिक समाज बनावटी कृत्रिम आवश्यकताओं को जन्म देती है और जनसंचार के साधन, संस्कृति, विज्ञापन, औद्योगिक प्रबंधन एवं आधुनिक सोच विचार का तरीका यह सभी विद्यमान व्यवस्था को ही जीवित रखते हैं। मार्क्यूज कहते हैं औद्योगिक समाज ऐसी स्थितियां पैदा करती है कि व्यक्ति वर्तमान की ही सोचकर जीवित रहता है, वर्तमान व्यवस्था में को ही सामने रखकर जीवित रहता है। विचारधारा, संस्कृति, विज्ञापन आदि जैसे तथ्यों से व्यक्ति की विचारधारा को निर्धारित किया जाता है। आगे इसमें हर्बर्ट मार्क्यूज ने पाश्चात्य एवं साम्यवादी जगत दोनों के आधुनिक औद्योगिक समाजों की निराशापूर्ण तस्वीर प्रस्तुत की है, अर्थात आलोचना की है, नकारात्मक भाव से उनकी आलोचना की है। साम्यवादी अर्थात पाश्चात्य एवं साम्यवादी पूंजीवादी व्यवस्थाओं की आलोचनात्मक व्याख्या हर्बर्ट मार्क्यूज करते हैं। तो यह वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। क्विज के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसपे डेली क्विज प्रोवाइड करवाया जाता है और पेपर वन का भी क्विज प्रोवाइड कराया जाता है। तो आप हमारे दोनों टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं।